Hello to everyone, जय हिंद एंड मैं आपका स्वागत करता हूं abhipedia Defence के यूट्यूब चैनल के अंदर। My name is Atul Dhiman and आज हम लोग एक सवाल है, उस सवाल का आंसर देंगे। वो सवाल क्या है, और ये बहुत सारे defence aspirant, I am repeating the defence aspirant, उनके दिमाग में ये सवाल होता है, तो उसी का आंसर मिलेगा आपको uh, कि is the interview of CAPF assistant commandant as tough as an SSB interview? तो ये बहुत अच्छा सवाल पूछा गया है कि क्या CAPF assistant commandant का जो पर्सनालिटी टेस्ट होता है, क्या वो एज टफ होता है as we talk about the SSB interview? So we are going to answer that. ठीक है, एक बहुत ही न्यूट्रल आंसर दिया जाएगा and I think I am more experienced and matured person to answer this question because I have seen both the processes multiple times. मैंने ये दोनों प्रोसेसेस देखी हैं और इसमें मैं आपको सबसे अच्छी अप्रोच जो होनी चाहिए एक डिफेंस एस्पिरेंट की, वो अप्रोच के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि what should be your approach in the end. Before starting this session मैं आपको बता देता हूं कि रिसेंटली uh, 2018 का फाइनल मेरिट लिस्ट आई है, जिसमें we have 28 plus selections and इनके जो है टॉपर इंटरेक्शन आपको uh, मिलती रहती हैं इस चैनल के अंदर ही, तो ज़रूर इनकी ये इंटरेक्शन देखिए और सीखिए इनसे कि क्या मतलब how they are different from you, why you can not be, आप क्यों नहीं बन सकते हो इस कैटेगरी के अंदर, इस असिस्टेंट कमांडेंट। सो वो सारी चीज़ें सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करके डेफिनेटली आप बहुत अच्छा इंप्रूव करोगे अपने प्रिपरेशन के लिए। ठीक है, and next is that we have the CAPF assistant commandant paper two का लाइव कोर्स है। uh, आज भी क्लास है, कल भी क्लास है, हर दिन क्लासेस हो रही हैं। uh, सारे के सारे जो सिविल सर्विसेज के फैकल्टी है वो इस कोर्स के अंदर बना uh, पढ़ा रही है। सो कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है CAPF regarding, directly call and will definitely going to answer your queries, right? So ये चीज़ है। एंड आप CAPF AC का जो बैच है हमारा, आप उसका सात दिन का ट्रायल भी ले सकते हैं। सात दिन में एनरोल करके आप you definitely going to understand कि क्या है क्या नहीं है, what kind of a content that we are delivering. ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं हमारा SSB interview. देखिए, कोई भी डिफेंस एस्पिरेंट जब अपनी शुरुआत करता है ना, तो वो हमेशा आ, पहली जो चीज़ फेस करता है वो फेस करता है एसएसबी, है ना। आ, जैसे किसी ने शुरुआत कर दिया अपने एनडीए से, है ना, सो एनडीए का रिटन क्वालिफाई करना है तो एसएसबी क्वालिफाई करनी पड़ेगी, रिकमेंड करना जाना पड़ेगा। आप टेक्निकल एंट्रीज देख लीजिए, आप एनसीसी एंट्री देख लीजिए, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में जितनी भी एंट्री लेनी है आपने एज एन ऑफिसर, तो you have to face SSB. और मुझे इतना पता है कि हमारे देश में जो यूथ है, जिसको कभी डिफेंस में नहीं भी जाना है, वो भी कहीं ना कहीं एसएसबी देने चले ही जाता है। तो एसएसबी बहुत ही ज़्यादा फेमस वर्ड है, right, it is a process. तो आपको अगर फौज के अंदर जाना है, आपको एसएसबी देनी पड़ेगी, राइट। तो एसएसबी के अंदर क्या है, देर आर मल्टीपल टेस्ट, आपको पता है, जैसे साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है, ठीक है, उसके बाद जीटीओ होता है, ग्रुप टेस्ट, टेस्ट होते रहते हैं आपके, मल्टीपल टास्क होते रहते हैं, उसके बाद पर्सनालिटी टेस्ट होता है, पीआईए होता है, है ना, पर्सनालिटी, पर्सनल इंटरव्यूज होते हैं। और इस तरीके से आपने you know ये सब चीज़ें फेस की होंगी, ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस की होंगी कि इस तरीके से आपको you know group planning के लिए uh, uh, बताया जाता है, ग्रुप डिस्कशंस होती हैं, पीपीडीटी होती है, बहुत सारे टास्क हैं जो एसएसबी के अंदर होते हैं, राइट। अब ये तो हो गया शुरुआत एसएसबी की, है ना। अब एसएसबी में प्राइमरली फोकस जो किया जाता है वो फोकस नॉलेज के ऊपर नहीं किया जाता कि नॉलेज आपसे पूछ लिया जाएगा कि भैया इंडो चाइना का इकोनॉमिक टाइप्स क्या-क्या है, या इकोनॉमिकली इंडो चाइना किस तरीके से आगे बढ़ रहा है, या यूक्रेन रशिया के बीच में इंडिया का क्या एंगल होगा, अफगानिस्तान में इतना क्राइसिस चल रहा है तो इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़, ये सब इतना ज़्यादा नॉलेज ज्ञान वाली चीज़ें यहाँ चलती नहीं है। यहाँ पे तो आपको बेशक आपको पूछ लिया जाएगा, थोड़ी करंट अवेयरनेस आपके पीआई में पूछी जाएंगी, या फिर आपके डिस्कशन, ग्रुप डिस्कशन में भी आपको कुछ टॉपिक के ऊपर बोलना पड़ेगा, लेकिन वो इतना ज़्यादा रोल प्ले नहीं करता जितना ज़्यादा साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट आपकी पर्सनालिटी का करता है। आपकी साइकोलॉजी क्या है, क्या ये साइकोलॉजी का स्टैंडर्ड जो है वो मैच कर रहा है ओएलक्यू से, ऑफिसर्स लाइक क्वालिटी से? अगर मैच नहीं कर रहा, you are out of the game. अगर मैच कर रहा है तो you are in the game. Match करने के उनके तरीके होते हैं जो मैंने अभी आपको पहले भी बताया कि बहुत सारे टास्क होते हैं एसएसबी के अंदर, क्योंकि एसएसबी तो पाँच दिन की होती है जहां पे आपको पूरा निचोड़ लिया जाता है आपकी पर्सनालिटी को, आप फेक नहीं कर पाओगे या आपको आ, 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 आपको इंप्रूवमेंट करनी पड़ेगी अपनी पर्सनालिटी की, आप वहां पे फेक नहीं कर पाओगे, राइट। सो नॉलेज यहाँ पे इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता है, राइट। यहाँ पे तो आपकी जो अपब्रिंगिंग है, अपब्रिंगिंग का मतलब यह है कि बचपन से आप क्या-क्या सीखते आए हो, बचपन में क्या-क्या आपने रुकावटें देखी, आपने क्या वीकनेसेस थी, आपने उन वीकनेसेस को कैसे इंप्रूव किया, ये पूरा जो प्रोसेस होता है ये होता है भैया एसएसबी का, जहां पे आपका बचपन से आज तक का सफर देख लिया जाता है, पूछ लिया जाता है, क्वेश्चंस से पूछ लिया जाता है, वो एनालाइज कर लेते हैं हमारे जो जीटीओज होते हैं, अ, हमारे जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, वो सब एनालाइज कर लेते हैं कि ये लड़का जो है या ये लड़की जो है ये कल को इस सिचुएशन में आएगा तो कैसे रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है एसएसबी में बहुत अच्छे से परखी जाती है। एसएसबी में कोई आप फेक नहीं कर पाओगे आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, वो तो पांच दिन का प्रोसेस है, इसीलिए तो नॉलेज यहाँ पे इतने काम में आती नहीं है, राइट। अब What I have witnessed is कि एसएसबी के जो अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं वो दो तरीके से होती है। एक रिटर्न क्वालिफाई करके CDS India written qualify कर लो, एफकैट रिटर्न क्वालिफाई कर लो तो आप एसएसबी जाओगे, या फिर बगैर रिटर्न के भी आप एसएसबी जा सकते हो, जैसे एनसीसी हो गया, टेक्निकल एंट्रीज हो गई, बहुत सारी एंट्रीज होती हैं जहाँ पे आप बगैर रिटर्न के भी एसएसबी जा सकते हो बहुत आसानी से। और एसएसबी की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो भी बहुत ज़्यादा मल्टीपल होती है। साल में मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जिन्होंने एक साल पूरा अपना दिया एसएसबी को और हर दूसरे महीने, हर पहले महीने, हर दूसरे तीसरे महीने वो दो दो एसएसबी लगा के आते थे और आउट हो जाते थे, फिर जाते थे, फिर आउट हो जाते थे। एक साल में एक स्टूडेंट ने नौ एसएसबी दिया था, नाइन एसएसबी मल्टीपल एंट्री से नाइन एसएसबी। तो मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं कि जिन्होंने 26-26 बार एसएसबी दिए, 23 बार एसएसबी दिए, 24 बार एसएसबी दिए। और कई बार क्या होता है कि जो बच्चा एक जगह एसएसबी दिया वो कॉन्फ्रेंस आउट हो गया, दूसरी जगह वो गया और उसने वो उसी तरीके का अपना एटीट्यूड रखा और वो रिकमेंड हो गया। ऐसा होता है। कई बार स्टूडेंट को समझ नहीं आ रहा होता कि मैं किस वजह से बाहर निकल रहा हूँ, तभी ये 23, 24, 12, 13 ये नंबर्स आपको दिखते हैं लोगों के बीच में, स्टूडेंट्स के बीच में जो एसएसबी अपेयर होते हैं, राइट। तो इस सिचुएशन में क्या रहता है कि एसएसबी जो होती है उसके लिए मैं एक चीज बोलना चाहता हूं कि एसएसबी की अनप्रेडिक्टेबिलिटी ज्यादा होता है। आपको नहीं पता, एक जगह एक स्टूडेंट रिकमेंड होके आ गया है ना, तो टेक्निकली उसको दूसरे एसएसबी में जाके वो दोबारा रिकमेंड हो जाएगा, बट ऐसा नहीं होता। मैंने ऐसे भी देखे हैं जो एक बार रिकमेंड हो गए, फिर मेडिकली आउट हो गए या मेरिट लिस्ट से आउट हो गए, उसके बाद वो कभी रिकमेंड हुए ही नहीं। तो एसएसबी क्या है? एसएसबी is something जो काफी ज्यादा अनप्रेडिक्टेबिलिटी होती है, इसमें हाई अनप्रेडिक्टेबिलिटी होती है and no one can predict his or performance there, तो वो बड़ा मुश्किल हो जाता है, राइट, एसएसबी के लिए। Otherwise the process is very good, ठीक है। अगर तो आपके अंदर ओएलक्यूज हैं, अगर तो आपके अंदर आपकी अपब्रिंगिंग वैसी है कि आपको लगता है कि मैं ओएलक्यू ऑफिसर्स में लीड कर सकता हूँ, कमांड कर सकता हूँ, तो आपको एसएसबी क्लियर करने में दो सेकंड नहीं लगेंगे। मतलब प्रोसेस तो पांच दिन का होगा, लेकिन आपको इंप्रूवमेंट करने में ज्यादा नहीं लगेगा पता। लेकिन यहाँ पे पता लगाना ही मुश्किल हो जाता है कि आप में वो ओएलक्यूज हैं कि नहीं। और कई बार तो बच्चा फ्रस्ट्रेट होकर ये कहता है भैया क्या होती है ओएलक्यूज, जब 12, 13, 14 बार एसएसबी दे देता है, है कि नहीं। चलो अब आगे देखते हैं CAPF, CAPF असिस्टेंट कमांडेंट। अब देखिए CAPF असिस्टेंट कमांडेंट में जो इंटरव्यू होता है उसको हम लोग यूपीएससी पर्सनालिटी टेस्ट कहते हैं। और ये जो पर्सनालिटी टेस्ट होता है जो यूपीएससी न्यू दिल्ली के अंदर जो है वो कंडक्ट किया जाता है, जो यूपीएससी का जो बिल्डिंग है वहाँ पे होता है ये पर्सनालिटी टेस्ट। इस तरीके से गेट लगा होता है। ये कुछ हमारे स्टूडेंट्स की फ़ोटोज़ हैं जो बहुत you know ये बहुत ही ज़बरदस्त दिन होता है जिस दिन आप जाते हो और पूरा अपना एफर्ट लगाते हो। ये दिन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसीलिए स्टूडेंट्स यहाँ पे एक मेमोरी के तौर पे अपनी फ़ोटो भी खिंचवाते हैं, राइट। तो यहाँ पे पर्सनालिटी टेस्ट में क्या होता है कि आप हर, हर बोर्ड होता है, छः से सात बोर्ड्स होते हैं, उस छः से सात बोर्ड्स के अंदर हर बोर्ड के अंदर चार मेंबर्स होते हैं। तो इस तरीके से टेबल लगा होता है जनरली। यहाँ पे एक मेंबर होगा, दूसरा मेंबर, तीसरा मेंबर, चौथा मेंबर होगा। चार मेंबर CAPF के इंटरव्यू में बैठे होते हैं। उसमें एक मेंबर पॉसिबली, एक मेंबर चेयरपर्सन होता है उस बोर्ड का, और ये वाला जो पर्सन होता है जनरली वो साइकोलॉजिस्ट होता है। कि साइकोलॉजिस्ट हमेशा आपको, आप जब एंट्री ले रहे हो, आपका हैंड मूवमेंट क्या है, आपका क्या, आप किस तरीके से रिएक्ट कर रहे हो, वो एकदम से तिरछी निगाहों से देखता रहता है आपको, ठीक है। फिर ये जो लोग होते हैं ये रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं, साइकोलॉजिस्ट होते हैं, यूनिवर्सिटी के टॉप लेवल के प्रोफेसर्स होते हैं, जो इस तरीके का पैनल जो है कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है इस तरीके का। सिविल सर्विसेज में आईएएस, आईपीएस ये जो एग्जाम्स होते हैं, इसमें जो टेस्ट होता है यूपीएससी पर्सनैलिटी टेस्ट, उसमें पांच लोग होते हैं, CAPF के अंदर चार लोग होते हैं, राइट। अब क्या है कि ये इस तरीके से सिस्टम इनका होता है। अब जो कैंडिडेट होता है CAPF के पर्सनालिटी टेस्ट में, कैंडिडेट जो है वो हिंदी में भी बात कर सकता है। उससे पूछा जाता है कि are you comfortable in Hindi और इंग्लिश, तो बच्चा जो है वो बोल सकता है sir I am more comfortable in Hindi, मैं हिंदी भाषा में ज़्यादा सहज अ, अ, करता हूँ, सहज फील करता हूँ, तो मैं हिंदी में बात करना चाहता हूँ। तो उधर जो है welcome किया जाता है। बट अगर SSB में आप हिंदी में बोलेंगे तो आपको ज़्यादा एक्सेप्ट किया नहीं जाएगा। आपको पता है इस तरीके से बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ होता है जो ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं। तो SSB में क्या जनरली होता है कि आपको इंग्लिश में बात करनी होती है, वो रिक्वायर्ड होती है, ऑफिसर की बात है तो रिक्वायर्ड है। बट CAPF में ऐसा नहीं, यूपीएससी में ऐसा नहीं, लेवरेज दिया जाता है पूरा, हिंदी इंग्लिश दोनों इंपॉर्टेंस दिया जाता है। मैंने ऐसे भी स्टूडेंट देखे हैं जो हिंदी में अपना पूरा इंटरव्यू दिया and they have got one of the highest marks in CAPF, right. और आपका जो इंटरव्यू होगा वो लगभग लगभग आपका 30 मिनट चलेगा। अब ये वेरी भी करता है, कई बच्चों का होता है जो 15 मिनट में खत्म हो जाता है, कई का 35 मिनट या 45 मिनट भी चलता है, ये वेरी करता रहता है। तो इस, ये इस तरीके से चलता है, राइट। CAPF के इंटरव्यू में पर्सनालिटी का जो एक इंपॉर्टेंट रोल होता है, पर्सनालिटी का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, that is knowledge. तो CAPF जो इंटरव्यू होता है, यूपीएससी जो लेती है, उसमें आपका जो नॉलेज है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि वहाँ पे आप कोई जीटीओ टास्क नहीं कर रहे, वहाँ पे आप कोई फॉर्म फिल नहीं कर रहे, वहाँ पे आप कोई पिक्चर परसेप्शन नहीं कर रहे हो, वहाँ पे कोई इंटरव्यू नहीं चल रहा है एक अलग इंटरव्यूइंग ऑफिसर के साथ, वहाँ पे अलग सिस्टम है। वहाँ पे आप अपनी पर्सनालिटी को दिखा सकते हो that my personality is suitable for the job of CAPF AC through your knowledge. और नॉलेज में आपसे वो काफ़ी ज़्यादा मल्टीपल डायमेंशंस के सवाल पूछते हैं, चाहे वो आईआर है, इंटरनेशनल रिलेशन है, सोशल इश्यूज है, पॉलिटिकल इश्यूज है, आपका बायोडाटा जो डैफ होता है वहाँ से सवाल पूछे जाते हैं, एप्लीकेशन बेस्ड सवाल पूछे जाते हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं कि आपने कैसे उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करना है, ये चीज़ हो जाए तो ये क्या कैसे करोगे, वो चीज़ हो जाए तो वो कैसे करोगे, और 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 का मतलब है फॉलोअप सवाल भी बहुत सारे पूछे जाते हैं, राइट। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल डायमेंशन से सवाल पूछे जाते हैं और आप अपनी पर्सनालिटी को जो दिखा सकते हो कि मेरी पर्सनालिटी सूटेबल है, थ्रू your knowledge के द्वारा ही आप ज़्यादा तरीके से बता सकते हो, राइट। तो यहाँ पे इस तरीके से चलता है, क्लियर हो गया। और हिंदी इंग्लिश का कोई दिक्कत नहीं होती, हिंदी में भी बोल सकते हैं, इंग्लिश में भी बोल सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ जो मैंने खुद ने देखी है, मैंने एस एस बीज भी दी, मल्टीपल एस एस बीज दिया, मैंने C A P F assistant commandant का भी दो बार इंटरव्यू दिया। What I have realised is कि एस एस बी में मैं जब गया ना तो वहाँ पे नर्वसनेस नहीं रहती है, जो मैंने खुद रियलाइज किया। लेकिन जब मैं इंटरव्यू देने गया यूपीएससी का, यूपीएससी भवन में इंटरव्यू हो रहा था और जब मुझे बुलाया गया, I was waiting outside the room and तब बहुत ज़बरदस्त नर्वसनेस हुई। तब लगा कि यार ये मतलब ऐसा होना तो नहीं चाहिए, क्योंकि मैं तो बचपन से पैशनेट था फौज के लिए, तो अब ये तो कौन सी बड़ी बात है, पहले भी तो एसएसबी दे ही दी है, है ना। लेकिन यहाँ पे नर्वसनेस होती है थोड़ी बहुत, लेकिन अगर आप वेल प्रिपेयर्ड हैं तो वो नर्वसनेस कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए रहेगी। Once you enter the room it's all gone, it's all gone, because जो सामने वाले लोग होते हैं, जो सामने वाले आईएएस, आईपीएस और साइकोलॉजिस्ट या यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स होते हैं, they are very humble and they give you time to relax and to, to give your hundred percent, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये होता है, राइट। तो वो मेक श्योर करेंगे कि आप अपना हंड्रेड परसेंट अपना पर्सनालिटी का आप बेस्ट uh, वर्जन हमें दिखाओ और तभी हम आपको अच्छे मार्क्स देंगे, राइट। तो ये इस तरीके से चलता है। मेरा ओपिनियन uh, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मैंने दोनों प्रोसेसेस देखे हैं। Now I am into a full time this profession, जहाँ पे मैं बच्चों को ये मेक श्योर करता हूँ कि बच्चा जो है वो रिटन क्वालिफाई करे, मेरा मकसद ये होता है कि बच्चा रिटन क्वालिफाई करे, बट रिटन के साथ साथ उसका अल्टीमेट सिलेक्शन भी होना चाहिए। नहीं तो मेरा वो वैसा नहीं है कि बस रिटन क्वालिफाई करने के लिए बच्चों को खुश कर दिया, नहीं, I want ultimate selection of the student, चाहे वो अन, uh, CDS entry हो, चाहे वो CAPF entry हो, डज नॉट मैटर, ठीक है। तो मेरा ओपिनियन ये है कि यहाँ पे जो है, अगर CAPF की बात करें तो यहाँ पे CAPF में प्रिपरेशन जो इंटरव्यू की चाहिए होती है वो ज़्यादा चाहिए होती है, राइट, CAPF के लिए, और प्रिडिक्टेबिलिटी भी ज़्यादा है, ठीक है। दोनों में प्रिपरेशन तो अच्छी चाहिए, मतलब आप SSB में जाइए इंटरव्यू के लिए या CAPF की इंटरव्यू के लिए जाइए, प्रिपरेशन जो है वो आपकी हाई डिग्री ही होनी चाहिए, सबसे ऊपर होनी चाहिए। लेकिन अगर प्रिडिक्टेबिलिटी की बात करें कि कहाँ पे ज़्यादा प्रिडिक्टेबिलिटी है सिलेक्शन की, तो वो मैं अभी बोलता हूँ कि it is in CAPF interview. If you have scored well in the written examination, तो आप CAPF interview में एवरेज भी परफॉर्म करेंगे, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, लाइक, राइट। SSB में थोड़ी प्रेडिक्टेबिलिटी कम हो जाती है, राइट। तो ये चीज़ है। अब मैं आपको और दो तीन चीज़ें और बताता हूँ। देखो, मैंने एक स्टूडेंट से पूछा, उसने सेम जवाब दिया जो मैं हमेशा स्टूडेंट से एक्सपेक्ट करता हूँ, कि मैंने उससे पूछा कि आपका लक्ष्य क्या है, कि आप क्या करना चाहते हो, CDS बनना चाहते हो या, अ, CAPF के अंदर जाना चाहते हो। तो उसने बोला सर मुझे ये फर्क नहीं पड़ता, मुझे तो सिर्फ वर्दी चाहिए, स्टार्स वाली वर्दी। तो वही बात आ गई कि ये मैटर नहीं करेगा कि आप CDS SSB के थ्रू जा रहे हो, अ, you know, army officer बन रहे हो, या फिर आप CAPF के थ्रू जा रहे हो, इट डज नॉट मैटर, ठीक है। आपको वर्दी दोनों केसेस में मिलेगी, यहाँ पे 2 स्टार्स मिलेंगे, यहाँ पे 3 स्टार्स मिलेंगे, प्रमोशन अपने अपने बेनिफिट्स अपने अपने हैं, सारा कुछ है। बट मेरा अब फाइनल आपके लिए अप-, अ, अप्रोच ये हो, है, सजेशन ये है, you should prepare both the examination at one time. CDS, CAPF दोनों प्रिपेयर करो, ठीक है। दोनों के बीच में जो डिफरेंस पैदा होता है, जो डिफरेंस आता है, जो बच्चों को सबसे ज्यादा तंग करता है, वो आता है CAPF का पेपर 2, CAPF का पेपर 2, ठीक है। सो CAPF का पेपर 2 सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल होता है जितने भी डिफेंस एस्पिरेंट है। तो उन्हीं बच्चों के लिए हमने क्या किया है, CAPF paper 2 का लाइव कोर्स आपके लिए लॉन्च किया है, जहां पे सिविल सर्विसेज की फैकल्टी जो है वो आपको पढ़ा रही है, 8 फैकल्टीज आर देयर, ठीक है। सो इससे बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपके पास नहीं रहेगी। मेरा यही है आपके लिए सजेशन, गो फॉर इट। और जो डिफरेंस है दोनों के बीच में, that is the difference of CAPF paper 2। Paper 2 के लिए आप हमारा ये जो पेपर 2 का कोर्स है उसको 7 दिन के लिए एनरोल कर सकते हैं and you can, uh, go ahead with this course. कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, कोई भी पेपर 2 के रिगार्डिंग, कोर्स के रिगार्डिंग क्वेश्चन है, आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं इन द, uh, डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया हुआ है उसके ऊपर, ठीक है। So I hope you like this video and I have made it very clear regarding the, uh, both the exams, right processes. Thank you, जय हिंद।